बहुत ही ज़रूरी नोटिफिकेशन है ये हमारे हम सब के लिए, क्योंकि आज मोबाइल हमारे जीवन के अंदर एक अभिन्न अंग बन चुका है। मोबाइल के बिना हम अपने दिन की कल्पना भी नहीं कर सकते। तो ये न्यूज़ और ये नोटिफिकेशन आपके लिए बहुत ही काम का साबित हो सकता है। तो आप इस वीडियो पे बने रहें और आप ये पता कर सकते हैं कि आपकी आईडी के ऊपर कितने सिम एक्टिवेट हैं और 30 सेकंड में आप पता कर सकते हैं उसको, जो नंबर आपका नहीं है उसकी आप शिकायत भी कर पाएंगे। ठीक है, तो देखते हैं। कई बार ऐसा होता है कि हमारी आईडी पर कोई दूसरा व्यक्ति सिम चला रहा होता है, आपको इस बात का पता भी नहीं होता। यदि आपकी आईडी पर कोई इस तरह से सिम चला रहा होता है तो वह आपको मुसीबत में भी डाल सकता है। आपकी आईडी पर कितने सिम एक्टिवेट हैं इस बात का पता लगाने के लिए सरकार ने एक पोर्टल तैयार किया है। वैसे नियम के मुताबिक एक आईडी पर नौ सिम ही चल सकती हैं, केवल नौ सिम ही। और जम्मू कश्मीर और असम के अंदर, उत्तर पूर्व राज्य के अंदर एक आईडी पर छः सिम का प्रावधान है। लेकिन अब दूरसंचार विभाग ने इससे ज़्यादा सिम रखने वालों पर कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। यदि कोई ग्राहक तय नंबर से ज़्यादा सिम रखता है तब उसे सभी सिम की केवाईसी करनी होगी। इसे लेकर सात दिसंबर को नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। केवाईसी के लिए ग्राहकों को साठ दिन का वक्त दिया जाएगा और इंटरनेशनल रोमिंग बीमार और विकलांग ग्राहकों को तीस दिन का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। और आपके आईडी पर कितने Sim Registered हैं इसको आप बहुत ही आसान तरीके से जान सकते हैं। आप इसकी जो प्रक्रिया है आपको मैं अब आगे लेकर चलता हूँ, ठीक है। जी हाँ, आज आप ये जान सकते हैं कि आपके नंबर, जो आपके नंबर हैं और जो आपकी आईडी है, जो आपके आधार आईडी है, उस पर कितनी सिम एक्टिवेट है। क्योंकि अभी TRAI ने फिक्स किया है कि एक व्यक्ति के नाम पर नौ ही सिम हो सकती हैं। तो आप अपने आईडी के ऊपर ये जान सकते हो कि कितनी सिमें आपकी आईडी से संचालित हो रही हैं। और जो सिम आपसे आपकी आईडी के साथ संचालित है लेकिन आप उसको चलाना नहीं चाहते हो तो आप उसको डीएक्टिवेट भी कर सकते हो। देखिए कैसे करना है आपको। सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में जाना है और वहाँ जाकर आपको टाइप करना है TAFCOP। ये ऊपर ही ऊपर आ जाएगा TAFCOP.DGTELECOM.government.in। ये टाइप करते ही जो ऊपर ही ऊपर खुलेगा, जो सबसे पहली वेबसाइट खुलती है उसी के ऊपर आपको ओपन करना है। ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा।
इसके अंदर आपको जिस नंबर की आईडी को जानना चाहते हो आप, उस नंबर की आईडी को जानने के लिए आपको वो नंबर आपके पास होना चाहिए। उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी कंफर्म करने के बाद ही आपको पता चलेगा ही। उसके पहले आप यहाँ पे देख लीजिए, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि telecom analytics for fraud management and consumer protection portal, यह भी लॉन्च किया गया है डीओटी की तरफ से। और इसके अंदर क्लियर किया गया है कि एक व्यक्ति अपनी आईडी से नो ही सिम को चला सकता है और ये फ्रॉड जो केस होते हैं उनको रोकने के लिए ही डीओटी विभाग ने इसको लॉन्च किया है। तो देखिए शुरू करते हैं। जैसे मेरा नंबर है, इसके अंदर जो मेरे नंबर की आईडी है उस नंबर को मैं चेक कर रहा हूँ यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पे मेरा नंबर डाल दिया और फिर मैं यहाँ पे करूँगा रिक्वेस्ट ओटीपी। रिक्वेस्ट ओटीपी करते ही आपके पास ओटीपी आएगा। ओटीपी आते ही आपको उसको वैलिडेट करना है। ये ओटीपी आ गया अट्ठासी छिहत्तर तैंतीस, अट्ठासी छिहत्तर तैंतीस, और इस पर दबाना है वैलिडेट के ऊपर। इतना करते ही आपके सामने आपका जो आईडी है उस आईडी पर कितने नंबर एक्टिवेट हैं वो शो कर देगा। जैसे मेरी आईडी के ऊपर फ़िलहाल पाँच नंबर एक्टिवेट हैं। ये देखिए, पहला नंबर जिसके लास्ट में जीरो आठ है, ये मेरी आईडी से एक्टिवेट है। दूसरा नंबर जिसके लास्ट में थ्री थ्री है, ये भी मेरे, मेरी ही आईडी से एक्टिवेट है। और थ्री नाइन ये भी मेरी आईडी से एक्टिवेट है। और सेवन फोर ये भी मेरी आईडी से वेट है, एक्टिवेट है। अगर आप चाहते हो कि this is not my number, not required, required, तो आप इसके अंदर अपना ऑप्शन चूज़ कर सकते हो आप। ठीक है, इस प्रकार से आप ये आसानी से जांच कर सकते हो कि आपकी आईडी के ऊपर कितनी सिम एक्टिवेट हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.